आजादी के समरत महुत सव की आप सभी को ठेर सारी शुब कामना है 92.7 Big FM सुन रहे हैं आप मैं हूँ अजय आपके साथ अशो है Big Spotlight और आज Big Spotlight में हमारे साथ जुड़ रहे हैं श्री सूर्य प्रताप सिंग जी राजावत जो पेशे से लॉडवाइजर हैं एक एडवोकेट हैं और साथ ही बहुत शोत करते हैं भारती सम्विधान पर और खास दोर पर वो अरविंदो सोसाइटी से भी जुड़े हैं अरविंदो घोश जिनका जन्म 15 अगस्ट 1822 को हुआ था 150 वी जैनती उनकी हम मना रहे हैं एक उत्तर योगी एक क्रांती कारी श्री अरविंदो और उनके लिए कहा जाता था विशेश रूप से ब्रिटिश सरकार द्वारा की सबसे खतरनाक व्यक्ति है ये आज उने के बारे में हम जानेंगे श्री सूरे प्रताब सिंग जी से सर बहुत-बहुत स्वागत हैं सबसे पहले तो हम जानना चाहेंगे श्री अरविंदो को उत्तर योगी कहा जाता था इसके पीछे क्या कारण था ये नाम उत्तर योगी श्री अरविंद को तमिल के प्रसिद्य योगी की बहुशेवानी के आधार पर दिया गया है दक्षन के प्रसिद्य योगी नगाई जप्तान ने ये बहुशेवानी की थी कि 30 वर्ष बाद उत्तर से एक योगी दक्षन में आएंगे और यहां दक्षिन में पून योगगा अभ्यास करेंगे उन्होंने उस योगी के पैचान कर सकने के लिए तीन लक्षण के रूप में तीन वचन या कहें तीन पागलपन के बारे में बताया था वे जो तीन पागलपन है वे तीनों श्री अर्विंद के उनकी पतनी व्रिनाली जी के नाम के पत्रों में पाये जाते हैं वो तीन पागलपन थे श्री अर्विन द्वारा ये लिखा गया कि उनकी समस्त योग्यता इश्वर की देने और ये योग्यता केवल राष्व के लिए है इश्वर की खोज, दूसरी पागलपन और तीसरा भारत को सुतंतर कराने का लक्षे भर्थ अनिवर्सरी भी हम मना रहे हैं श्री अर्विंद सार्द शती जी की यानि श्री अर्विंद खोश जी की एक महां योगी डार्शनिक कवी एक देशभग स्वतन तता सैनानी और क्रानतीकारी और ये सब आज बिग स्पोटलाइट में जान रहे हैं आप आज के हमारे मेहमान श्री सूर्य प्रताब सिंग जी राजावत से सर स्वागत है एक बार फिर से सूर्य प्रताब जी फ्रीडब स्ट्रगल में भी उनका बहुत बड़ा योगदान है क्रांतिकारी के रूप में श्री अर्विन के क्रांतिकारी पक्ष को जानने के लिए श्री अर्विन के डॉक्टरिन ऑफ पैसिव रिजिस्टंस और भवानी मंदिर को समझना होगा सबसे पहले पूर्ट सुतंदरता की मांग श्री अर्बिन ने की थी अंग्रेजी सरकार उनको Most Dangerous Man of India मानती थी श्री अर्बिन ने भारत माता को शब्दों में परिवाशित किया था रविनरा टैगॉण ने उनके अभिवादन में एक पूरी कवीता लिखी थी अलिपूर बंकांड मुकितमे की पैर्वी करते हुए C.R.दास ने कहा था मुकितमे के शांत हो जाने के बाद इस अंसार में श्री अर्बिन के चले जाने के बहुत बाद श्री अर्बिन को देश भक्ति के कवी राश्ट्रवाद के पेगंबर और मानवता के प्रेमी के रूप में याद किया जाएगा और उनकी वानी न केवल भारत में बलकि सुदूर, सागरों तथा देशों के पार भी ध्वनित और प्रति ध्वनित होती रही जी श्री अर्विन कोश उनका जनम दिन भी 15 अगस्त 1872 को 150 वी उनकी बर्थ एनिवरसरी मना रहे हैं आज हम आप सुन ते रहे 92.7 पर आज हमारे साथ जुड़े हैं एडवोकेट श्री सूरे परताप सिंग जी राजावत और खास आज हम बात कर रहे हैं श्री अर्विन खोश की जिनकी 150 वी जहनती भी हम मना रहे हैं सर जो अर्विन जी हैं उनके बारे में कहा जाता है कि spiritual nationalism उन्होंने जो है वो दर्शा आया था उसके बारे में जरा हमें बताएं आध्यात्मिक राश्टरबाद के बारे में श्री अर्विन देश को सामुईक आत्मा की अभिवक्ति के रूप में देखते हैं जो की दिव्य विधान के अनुसार नियत कारियों को संपादित करने के लिए आदेशित हैं भारत को आध्यात्मिकता, अमरिका को वानिज्य उड़जा, इंग्लेंड को व्यवारिक बौदिकता, फ्रांस को स्पष्ट तारकिकता, रूस को भावनात्मक प्रचंडिता, आधी को मानव जाती की कल्यान, संब्रदी और प्रगति के लिए विक्सत करने के आवशक्ता है सार ये है कि धर्ती माता विविन्द राष्ट्रों के रूप में स्वम को उत्रोत तर अभिव्यक्त कर रही है, संजुक्त राष्ट के गठन को विश्व सरकार के रूप में उसी दिशा में बढ़तावा कदम देखा जाना चाहिए समिदान सबाग की जो डिवेट्स हैं उनमें भी श्री अरविंद गोश का उलेक मिलता है, उनकी शिक्षा नीती, शिक्षा के बारे में उनका क्या सोचना था, वो हम चानेंगे श्री शूरे प्रताब सिंग राजावत आज हमारे साथ है, 92.7 बिग एफिम के बिग स्पॉट लाइट शो में अजे के साथ जुड़े हैं, श्री सूरे प्रताब सिंग जी राजावत जिन्होंने शोत किया है, और 150 वी बर्थ अनिवर्सरी भी है, अर्विंद घोश की, उ श्री अर्विंद जी जो है, उन्होंने युवाओं को संदेश दिये, एक क्रांती कारी भी थे, एक संत भी वो रहे हैं, लेकिन एक खास बात जो उन्होंने कही है, वो मानव एकता पर उन्होंने जो बल दिया है, उसके बारे में हमें बताएं, मानव एकता आदि काल से मनुश्य जाती की अभीपसार रही है, आदुनिक काल में फ्रांस के क्रांती के नीती वाक्तियों, लिबर्टी, इक्वालिटी, फ्रेटरिनिटी में इसके अभीव्यक्ति हमें मिलती है, श्री अर्विंद कहते हैं कि संसार में लिबर्टी, इक्व स्टापित नहीं हो पाया है और उसका कारण है फ्रेटरिनेटी के लिए आवशकता है अध्यात्मिक क्रांटी की आध्यात्मिक क्रांते के लिए आवशक है चेतना के रुपांत्रण की आध्यात्मिक रुपांत्रण को मूर्थ रूप देने के लिए एक प्रयोग है औरोविन औरोविल के विचार को सन्युक्त राष्ट की सभा ने चार बार अनुमोधन किया है जी तो सूरे प्रताब सिंग जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं 92.7 बिग एफम पर आप सुने बिग स्पोटलाइश ने आजादी का दिन है आजादी का अमरत महुतसव मना रहे हैं हम 92.7 बिग एफम सुने आप मैं हूँ अजय आपके साथ हर घर तिरंगा है चारो तरफ आज हमें बता रहे हैं श्री सूरे पताब सिंग जी राजावत हमारे साथ जुड़े हुए हैं उनकी शिक्षा नीती जो सर थी वो आज भी बड़ी प्रासंगिक है जो श्री अर्विंद जी ने दी थी श्री अर्विंद के राष्टिय सिक्षा नीती पर विचार आज भी बहुत उप्योगी हैं और मार्दरशन देते हैं श्री अर्बिन बताते हैं कि राष्ट्रे सिक्षा की मांग का जीता जाकता भाव ये नहीं चाता कि हम भासकराचारी के गणित और जोतिश की और लोड़ जाएं या नालंदा की सिक्षा पद्धती अपनाएं। यह उसी तरह है जैसे सुदेश की भावना रेल या मोटर परिवन की जगे रत या बैल गाड़ी की और वापस नहीं ले जाती। के उपक्रम की मार्व राष्टी सिक्षा नीती 2020 के डॉकुमेंट को जो हम पढ़ते हैं तब हम यह पाते हैं कि इनी सिध्धानतों को केंदर में रखा गया है। जी बिलकुल सच है तो आज बेग स्पोटलाइट शो में हमारे साथ श्री सूरे प्रताफ सिंग जी राजावज जी जुड़े हुए हैं और हम बात कर रहे थे एक कर्म योगी एक क्रानती कारे श्री अर्बिन खोश के बारे में आज श्री सूरे प्रताफ सिंग जी राजावबत हमारे साथ हैं जो शोद कर रहे हैं उन पर जुड़े हैं उनके संदेशों के साथ उसे प्रसारित करते हैं सर जब हमारा देश आजात हुआ था 15 अगस्त 1947 को तब उन्होंने जो भाशन दिया था एक महत्पून संदेश दि दिसकस करें श्री अरविंद के 15 अगस्त के भाशन के बारे में मैं आपके जरिये FM के जरिये सभी को यह बताना चाहूंगा कि आज भारत अमरित महत्सव मना रहा है और इस अमरित महत्सव में श्री अरविंद क्या जो भाशन 1947 में दिया गया उसे हमें बार-बार पढ़ना चाहिए वो आज भी बड़ा महत्वपून और सारगर्बित है उस भाशन में श्री अरविंद पांच संकल्पों के बारे में बताते हैं जिसमें पहला था श्री अरविंद का भारत विवाजन का विरूत दूसरा श्री अरविंद बात करते हैं एशिया के उत्थान की तीसर वैश्विक स्तरपस्ट संयुक्त राश्टर की भूमिका के बारे में बताते हैं भारत का विश्व को अध्यात्मिक देन और अंत में पांच संकल्प के बारे में श्री अरविंद बताते हैं कि विकास क्रम की प्रक्रिया में योग की मेत्वपून भूमिका जिसमें भारत क अग्रिनिय भूमी का अपिक्षित करते हैं श्री अर्विंद अपने पांच संकल्पों में जी तो जानेंगे आज हम 150 वी जन्व जैन्ती के अवसर पर श्री अर्विंद खोश के बारे में सुन तेरे 92.7 बिग फेम आपके साथ आजादी के 75 वर्ष आजादी का अमरत महतसव शुब कामना है आपको मैं हूँ अचया आपके साथ और बिग स्पोटलाइट शो में आज श्री सूर्व प्रताप सिंग जी राजावत हैं और मैं आपको यहाँ एक चीज़ और बता दू कि आजादी के इस अमरत महतसव पर हम श्री अर्विन सार्द शती महतसव यानि कि 150 वी उनकी बहुत अनिवर्सरी भी मना रहे हैं और उनके बारे में जान रहे थे जिनके लिए रिसर्च कर रहे हैं आज के हमारे बिग स्पोटलाइट के महमान श्री सूर्व प्रताप सिंग जी सब समविधान की जो डिबेट्स हैं समविधान सबा की उसमें भी श्री अर्विन का उलेक मिलता है उसके बारे में हमें बताएं समविधान सबा की जो डिबेट्स है वो में 12 वॉल्यूम्स में मिलती है उनका जब हम उध्यन करते हैं तब वॉल्यूम नंबर 7, 8, 9, 11 में श्री अर्भिंद का उलेक बार-बार मिलता है। जैसे 5 नमबर 1948 को भारत की राजनीती की दशा और दिशा के चिंतन करते समय श्री अर्भिंद को याद किया जाता है। इसी प्रकार 6 दिसंबर 1948 को जब समविधान सबा के मानिय सदस्यों ने वर्ल्ड वर वर वन और टू के साक्षी रहे थे। ये प्रशन आया था कि भारत को अब क्या करना चाहिए। तब समविधान सबा ने श्री अर्भिंद को याद किया और उन्होंने का कि जो श्री अर्भिंद कहते हैं रुपांत्रण के बारे में कि जब तक चेतना का रुपांत्रण नहीं होगा तब तक हमें वेश्विक समस्याओं का समधान नहीं मिल सकता। इसी प्रकार 16 माई 1949 को श्री अर्बिंद को याद किया जाता है 31 अगस्त 1949 को इस पश्ट रूप से सम्विदान सबा ये कहती है कि पस्चम हमारी तरफ देख रहा है और हमें भारत को जिसके पास अध्यात्मिक ज्यान है उस ज्यान को पूरे संसार में हमें मार्द रशन देना चाहिए और इसके लिए भी श्री अर्बिंद को याद करते हैं इसी प्रकार 25 नवंबर 1949 को श्री अर्बिंद के जो क्रांतेकारी रूप था उसको याद किया जाता है तो आज बिग स्पोटलाइट में हमारे साथ श्री सुर्य प्रताब सिंग जी राजावत हैं जो आज बात कर रहे हैं श्री अर्बिंद घोश की जिनकी हम 150 वी जन जैन तीवी बना रहे हैं आज बिग स्पोटलाइट में श्री सूर्य प्रताब सिंग जी राजावत हमारे साथ है और आज हम 150 वी जन जैन तीवी मना रहे हैं श्री अर्बिंद यानि कि श्री अर्बिंद घोश की जो एक कर्मियोगी थे और एक ख्रांति कारी थे एक कवी लेखक दाशनेक सुतंत्र भारत के लिए कैसा होना चाहिए क्या होना चाहिए श्री अर्बिंद की सुतंत्र भारत से अपिक्षा थी कि भारत आध्यात्मिक ज्यान को पुनप्राप्त करे संसार की समस्याओं को चिन्नित करे और उसके बाद उन सभी समस्याओं को अध्यात्मिक ज्यान के माध्यम से समधान करे श्री अर्विन भारत को विश्व का चिकित्सक मानते हैं श्री अर्विन भारत को विश्व गुरु मानते हैं श्री अर्विन भारत में स्रिजनात्मक्ता बौधिक्ता का अधार अध्यात्मिक्ता मानते हैं परंतु इसके साथ गरीबी को अध्यात्मिक्ता की शर्ट या साधन मानने वाले वे सन्यासी नहीं थे वे गरीबी को अध्यात्म का विरोधी तत्व समझते थे वे साफ लिखते हैं गरीबी का अस्तित्व पक्का सबूत है कि समाज अन्याय पूंड गलत धंग से संगठित है दान देने की बात डाकू के हिर्दे में उठने वाली आत्म गलानी की पहली अलसाई जागरती भर है श्री अर्बिन ने आत्म रक्षा में आक्रमक्ता को सही ठहराय था जी सर बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए और मैं सिर्फ सबसे यही कहना चाहूँगा जो शो खरोश के साथ मनाएं पूरी प्रसंता के साथ मनाएं और भारत की प्रगती के लिए देश भक्ती के लिए जो कुछ कर सकते हैं देश के लिए वो जरूर करें यही सदेश था हमारे महापुर्शों का सुन तेरे 92.7 बिग एफेम धुन बदल के तो देखो